यह है रेडमी 10 प्राइमोरीस फोन के अंदर आता है 50 मेगा पिक्सल का सूपर स्टार कैमरा यह मैंने बोल रहा हूं कंपनी का दावा है और कंपनी का दावा कितना सच होता आप इस वीडियो में देख लोगे यह पहले हमने फोटो कैप्चर की है फोटो अच्छी है यह पर ज आप देख सकते हैं ओटोमेटिक मोड की फोटो इस फोन में आपको यलो टोन की साथ दिखाई देंगी नेच्रल बोल नहीं लगेंगी इसी तरह जो तीसरी फोटो है यह 50 में पिक्सल से कैप्चर की है आप ऐसे देखोगे तो को कोई डिफ्रेंस नहीं पता चलेगा पर दिखेंगे इसी तरह कुछ और भी फोटो आप डिफ्रेंस देख सकते हैं कि ओटोमेटिक मोड वर्सीज प्रो मोड में कैसा यह फोन काम करता है यह फोटो जो लेफ्ट वाली है नॉर्मल फोटो है सेकिंड वाली फोटो AI की साथ है जो थर्ड वाली फोटो है HDR की साथ है त अब ने मालकिया वाँ पर इतना अच्छा नहीं है इसा तरह दूसे फोटो मिश्甚至 कन देख सकते हो कि जो आची मेरा से पूं में अच्छा है इस और यह photo इसके front camera से capture की है तो आप देख सकते हो कि जो sky का color आपको बिल्कुल भी नहीं दीखेगा आप जो right वाली photo इसमें sky का जो color है वह आपको दीखेगा क्यूंकि यह photo HDR mode में capture की गई है फर्स्ट वाली photo नॉर्मल मोड में capture की है second वाली photo प्रो कलर का एक option आता है इस phone में उसको इनेबल करके capture की है तो इसमें color आपको ज्यादा पंची देखेंगे जो थर्ड फोटो अल्ट्रावेड एंगल कैमरा से capture की है इसी तरह कुछ और photo जो नॉर्मल मोड में जो प्रो कलर क option आता है उसका difference अब फोटो में देख सकते हैं जो हमारी आखों को color इस तरह की देखने को अच्छे लगते हैं बट यह बिल्कुल भी natural photo आपको नहीं देखेंगी इसी तरह यह कुछ और photo जो हमने macro camera से capture की है ठीक ठाक photo हम इनको बोल सकते हैं ज्यादा अच्छी नहीं बोल स left वाली photo नोर्मल है राइट वाली photo इस option को इनेबल करके capture की है तो कुछ भी आप difference नहीं बता सकते हैं इसी तरह हमने कुछ और भी photo's capture की थी पट हमें ज्यादा डिफ्रेंस देखने नहीं मिला फर्स्ट वाली photo है second वाली photo night mode में capture की है जो थर्ड वाली photo है अल्ट्रा इसमें नहीं दीखेंगी यह photo इसके front camera से capture की गई है रात की समय में पहले वाली photo normal photo second वाली photo HDR की साथ थर्ड वाली photo है स्क्रीन फ्लेश का यूज करें के capture की है front camera में मिलता है 8 megapixel का इस phone में तो जहां तक light मिलेगी इस front camera को यह photo ठीक ठाक capture कर लेता है बट लो light में इतनी ची capture नहीं करेगा इस तरह में आपको कुछ और photo's दिखाता हूं यह photo आप देखोगे तो यह indoor में suit की गई है पहले वाली photo normal photo second वाली photo beautify mode की साथ है थर्ड वाली photo portrait mode में portrait mode में ध्यान देने वाली बात है कि beautify का जो option होता है वो बंद हो जाता काम नहीं करता है इंडोर में आपको ठीक ठाक photo मिल जाते हैं इसके front camera से ज्यादा भूरी हम नहीं बोल सकते कि अच्छी photo में बोल सकते हैं इसको और यह कुछ back camera से हमने capture की है पहले वाली photo automatic mode में है second वाली photo AI के साथ है जिसमें color हमें थोड़े और बूस्टिड मिलेंगे तो थर्ड वाली photo है portrait mode में जो फॉर्थ वाली photo है आप इसमें देख सकते हो जो प्रो कलर की साथ capture की है color और भी ज्यादा पंची हो जाते हैं यह वीडियो हमने बनाई इसके back camera से जिसमें maximum option मिलता है 1080p तक का 30fps 60fps का option आपको नहीं मिलेगा 4K option आपको नहीं मिलेगा और वीडियो के बारे मताऊं तो कुछ ज्यादा detail से नहीं है EIS और OS का भी आपको इसमें option नहीं मिलता है ज्यादा से कि आपको वीडियो मिलेगी और वीडियो में जो color है वो भी काफी अ आपको इसमें option मिलेगा slow motion के जरी और frame rate कितना है इसमें company नहीं नहीं बताया है तो दिन के समय के वीडियो फिर भी आपको इसमें details नहीं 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 रहेंगी जो घास अब आप देख सकते हो कि कैसी घास हो चुगी है तो बिल्कुल भी slow motion यूज करने के लाइक नहीं है इ प्रेंट्स विडियो में आपने देखा जो sound का volume काफी कम लेवल पर रिकोर्ड होता फ्रेंट केमरा की video recording में एक इस फोन में तो फ्रेंट्स फाइनल वर्ड की बात करूं तो और camera review की camera 50 megapixel का इतना अच्छा काम नहीं करता यह नहीं कह सकती सारी फोटोज खराब आती है कु अच्छा काम करता है मैक्रो सोट्स वाला केमरा दो मेगा पीसल का तो ज्यादा उमीद नहीं कर सकते फरेंट कैमरा ठीक ठा काम कर लेता है कुल मिलाकर बात यह कि अगर आप कैमरा के लिए फोन को लेना चाहते तो बिल्कुल भी मत खरीदना कैमरा के लिए फोन नहीं आपने इस वीडियो में देख लिया कंपनी अलंकि कुछ भी कहते रहे पैसा तो कस्टमर को लगाना है तो कुछ और भी वीडियो जमीश फोन की डालेंगे जैसे कि चार्जिंग टेस्ट है फुल रिव्यू आने वाला है गेमिंग का रिव्यू आने वाला है तो फ्रेंड्स आप वीडियो देख सकते हो बट कैमरा के लिए फोन नहीं है तो वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए हो चैनल पर फर्स टाइम है तो सब्सक्राइब जरूर करना आप फ्रेंड्स हम आपसे मिलता हूं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई